2014 के लोकसभा चुनाव में नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में BJP को जो प्रचंड जीत मिली और कांग्रेस जिस तरह 44 सीटों तक सिमट गई, उसके बाद विपक्षी दलों में साफ संदेश गया है कि BJP को हराना किसी एक दल के बस की बात नहीं है। यहीं से महागठबंधन शब्द अस्तित्व में आया, जिसकी पहली परीक्षा बिहार में हुई और आरजेडी जेडीयू गठबंधन ने विधानसभा चुनाव में जीत हासिल कर इसे पास भी कर लिया। यूपी में भी विधानसभा चुनाव से पहले महागठबंधन की कुछ कोशिशें हुई, लेकिन वो परवान नहीं चढ़ सकी। हालांकि 2017 के विधानसभा चुनावों में BJP को मिले भारी बहुमत ने सपा बसपा जैसे दलों को एक साथ आने पर मजबूर कर दिया। फूलपुर, गोरखपुर और कैराना उपचुनावों में इस गठबंधन का प्रयोग सफल रहा और अब BJP के खिलाफ सपा, बसपा और आरएलडी एक साथ आ गए हैं। कांग्रेस महागठबंधन से बाहर है।